हेलो एवरीवन, मैं हूं Advocate Rahul Mishra और आज की वीडियो में हम लोग ये समझने की कोशिश करेंगे कि उन संकेतों के बारे में, उन सिम्टम्स के बारे में जो आपको बताएंगे कि आप 376 के मैटर में फंसेंगे या नहीं फंसेंगे। ये सब आपको पता होता है स्वयं से, लेकिन आप लोग नोटिस नहीं करते हैं। जो मैंने नोटिस किया है, जो मैंने ऑब्जर्व किया, मैं आप लोगों को बताता हूँ। बाकी बेटर लीगल कंसल्टेंसी के लिए आप अपने वकील साहब से बात करें, वही आपको बेहतर तरीके से चीज़ों के बारे में बता पाएंगे। मैं तो निमिष मात्र हूँ, सिंपल सा जो मुझे आता है, जो मैंने एक्सपीरियंस किया है इतने दिनों में, मैं आप लोगों के साथ वही शेयर करता हूँ। देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, पहला सिम्टम, पहला संकेत यही है कि जब लड़की आपसे लगातार पैसे मांग रही हो, इमोशनली कनेक्ट ना हो, वो आपको खुद ही फील हो जाएगा कि हमसे इमोशनली कनेक्ट है या नहीं कनेक्ट है। कभी-कभी आप इमोशनल फूल होते हो, ठीक है, जानते हुए कि चीज़ें हमारे फेवर में नहीं है, she is not emotionally connected with me, but still आप पैसे उसको दे रहे होते हो। तो लड़की जब लगातार आपके साथ पैसे मांग रही है, लगातार आपके साथ वसूली कर कर रही है, और पैसे वो कभी-कभी ऐसा होता है कि वो अकाउंट में लेती है, कभी-कभी खुद के अकाउंट में नहीं लेती, क्योंकि एक केस मैंने ऐसा देखा हुआ जहां पर उन्होंने क्यूआर कोड भेजती थी दूसरे का, दुकान वाले का, जनसेवा केंद्र वाले का, और उसके खाते में पैसे आते थे और उससे वो पैसे ले लेती थी। और क्योंकि लड़के के पास इस तरीके से कोई प्रूफ नहीं रहेगा लड़की के अगेंस्ट की डायरेक्टली उसको पैसे उसने दे रखे हुए हैं, नहीं दे रखे हुए, लेकिन लड़के ने लड़की को ही पैसे दिए। तो जहाँ पर आपके साथ लगातार पैसे मांगे जा रहे हैं और कभी-कभी पैसे सामान के फॉर्म में मांगे जा रहे हैं, जैसे कुछ शादीशुदा महिलाओं के साथ जो लड़के रिलेशनशिप में आते हैं वो fridge, TV, AC, washing machine, sofa देते हैं। ये रियल है, फैक्ट है, पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ बोल रहा हूँ। जो मेरे क्लाइंट्स आके मुझसे कहते हैं, that all I am speaking over here, ठीक है। और जहाँ पर पैसे के फॉर्म में नहीं ले रही, सामान के फॉर्म में ले रही या दूसरे के अकाउंट में ले रही, तो आप समझ लीजिए एक्सटॉर्शन आपका हो रहा है, आपका उल्लू कट रहा है। और आपकी अगर पैसे आप तो दे रहे हो जब तक, तब तक तो ठीक है, जहां पर आपने पैसे देने बंद कर दिए वहां पर आपके ऊपर रेप चार्जेस लगना फिक्स है। इस चीज़ के लिए आप एकदम अश्योर रहिए, इस चीज़ के लिए एकदम तैयार रहिए, ठीक है। उसके बाद जो तीसरा एस्पेक्ट है सबसे इंपॉर्टेंट, जो आप लोग इग्नोर करते हो, जहां पर लड़कियां कहती हैं हम तुमको फॉल्स रेप चार्जेस में फंसा देंगे और तुम्हारी पूरी लाइफ बर्बाद कर देंगे, इस चीज़ को आप सबसे ज़्यादा लाइटली ले लेते हो। इस चीज़ को लाइटली ले लेते हो कि अरे कुछ नहीं यार, गुस्से में बोल दिया होगा इसने और कुछ नहीं करेगी। ऐसा कुछ भी नहीं है। जिस दिन ये बात आपके मन में आ जाए कि आपके अगेंस्ट कोई ऐसा कुछ कर सकता है, कोई बोल सकता है, तो इन्फॉर्मेटरी पिटीशन सेक्शन 39 की सीजीएम साहब के यहाँ आप डाल दो। दूसरी चीज़, अगर ये नहीं डालना चाहते हो तो आप अपने कमिश्नर साहब को, अपने यहाँ के एसपी साहब को एक रिटर्न नोट भेज दो कि हमको ये लड़की ऐसे ऐसे धमकियां दे रही कि हमारे विरुद्ध रेप चार्जेस लगा सकती, क्योंकि इस अगर इन केस उसने आपके विरुद्ध ऐसे रेप चार्जेस, ऐसे एलिगेशंस आपके विरुद्ध उसने लगा दिए भविष्य में, तो आप अपने आप को प्रोटेक्ट कैसे करोगे? एविडेंस तो तुम्हारे पास कुछ नहीं है, उसने पैसे दूसरे के अकाउंट में ले रखे हैं और सेक्सुअल रिलेशनशिप बना है तुम्हारे साथ, वो तो एडमिटेड फैक्ट है, तुम भी नहीं डिनाई कर पाओगे। लगातार शारीरिक संबंध तुम्हारे उसके बने, होटल्स में जा जाके उसके भी एविडेंस उसने कलेक्ट कर रखे। लेकिन जब आप ये एप्लीकेशन पहले एडवांस में दे के रखोगे तो आपकी प्रोटेक्शन हो जाएगी। क्यों हो जाएगी? कोर्ट पूछेगी तुमने कोई सूचना किसी व्यक्ति को दी, किसी भार साधक अधिकारी को कोई सूचना दी? आप कहोगे नहीं मैंने कोई सूचना नहीं दी, तो आप वहीं से फंस जाओगे। लेकिन जब आपके पास एविडेंस रहेगा कि आपने इन्फॉर्मेशन दे रखी है तो आप अपने आप को एटलीस्ट अरेस्ट में, बेल में, एफ I R क्वेश्चन में प्रोटेक्ट कर पाओगे, अपना स्टैंड ले पाओगे। ठीक है, तो इन धमकियों को लाइटली मत लो। जहाँ पहला, जहाँ पर लगातार पैसे मांगे जा रहे हैं, दूसरा आपको लगातार जहाँ पर धमकियाँ दी जा रही रेप चार्जेस में फंसाने के लिए, तीसरा आपके फैमिली वालों का नाम बार बार इन्वॉल्व किया जा रहा है और बताया जा रहा है कि वो सब दुष्ट हैं, ऐसे हैं, वैसे हैं, जहाँ पर आपके परिवार वालों को भी वो इन्वॉल्व करने की कोशिश कर रही हैं, ये परिवार की लगातार आपके विरुद्ध बुराई कर रहे हैं, तो she is creating conspiracy against you and your family, कि आपकी फैमिली से आप दूर हो जाओ ताकि वो एक्सटॉर्शन आपसे प्रॉपरली करते रहें और आगे चल के अगर उनको फंसाना पड़े तो फैमिली वालों को भी इन्वॉल्व कर दें आपके। इसलिए फैमिली मेम्बर से अगर टेलीफोनिक कन्वर्सेशन करा रहे हो और ये इन्वॉल्वमेंट कर रहे हो तो मत करो, फ्रेंड्स को अपने इन्वॉल्व मत करो क्योंकि वो भी फंस जाएंगे। कई बार आप लोग क्या करते हो, फ्रेंड से बात कराने लगते हो तो उसका नाम उसको याद हो गया और उसका नाम ले लेगी फिर एफ I R में, वो भी बेचारा फंस जाएगा। इसलिए किसी गर्लफ्रेंड वगैरह से टेलीफोनिक कन्वर्सेशन करने में भी आप लोग बचो, ठीक है। और उसके बाद चौथा क्या, अगर लड़की ने आपके फ़ोन का कंप्लीट एक्सेस ले लिया है, पासवर्ड, ओटीपी सब कुछ उसको पता है, किस पे आना है, क्या कैसे करना है, गूगल ड्राइव का क्या है, ईमेल, जीमेल का पासवर्ड क्या है, तो आप समझ लो कि आपके अगेंस्ट फिर कॉन्स्पिरेसी हो सकती है और आपके अगेंस्ट बहुत बड़ा खेल साइबर क्राइम कर सकती हैं या कोई एनएक्ट कर सकती हैं। आपकी फोटो, आप अपनी फ़ोटोज़ को, जो जनरली होता है, अपनी फ़ोटोज़ को आपके नाम पे आईडी बना के पब्लिश कर सकती हैं क्योंकि उनके पास सारा ओटीपी एक्सेस सब कुछ है आपके फ़ोन का। फंसेगा कौन आईटी एक्ट में, सेक्शन 67 आईटी एक्ट में आप फ़सोगे, जेल कौन जाएगा, आप जाओगे। तो इस तरीके की बेवकूफ़ी मत करो। और उसके बाद पांचवा क्या है कि अगर आपकी सरकारी नौकरी लग जाती है, आप उसका ढिंढोरा सोशल मीडिया पर पीट देते हो कि भैया I am a government employee and I have been selected over here on this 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 post. तो जिन लोगों की नौकरी नहीं लग सकती, जिनकी औकात नहीं है पढ़ने की, ठीक है, तो उनको क्या चाहिए? उनको ये चाहिए कि बना बनाया आदमी सेट हो जाए, नौकरी करता हुआ, और उनकी लाइफ सेट हो जाए, घर में बैठ के वो आराम से खाएं और आप कमाएं। तो वो लोग आपके ऊपर डोरे डालते हैं। कई पुलिस वाले, बैंक वाले, एयरफोर्स के कर्मचारी, आर्मी के कर्मचारी, इन लोगों के ऊपर मुकदमे हैं जिसमें से कम से कम 20-25 लोग मेरे क्लाइंट हैं। अब आप समझ सकते हैं जिन्होंने नौकरी नहीं नहीं पाई, और पुलिस वालों की तो भरमार है, मैं कोई गिनती नहीं कर सकता उस चीज़ की। तो इन्होंने नौकरी पाई और उसके बाद फिर जो है एलिगेशन लगा दिया। आपने नौकरी पाई, इन्होंने एलिगेशन लगा दिया कि हमारे साथ बतियाते थे, हमारे साथ सेक्सुअल रिलेशनशिप बनाए और फिर हमको छोड़ दिए। तो उस कंडीशन में फिर आप फंस जाओगे।
और एक चीज़ और है, जब सोशल मीडिया पर आप अननोन लड़कियों से चैटिंग वगैरह कर रहे हो, उनसे मिलने जा रहे हो, तो रेप चार्जेस आपके अगेंस्ट हंड्रेड परसेंट आज नहीं कल नहीं परसों नहीं नरसों लगने वाले हैं। ये इस चीज़ के लिए फिक्स रहिए, क्योंकि आप जाओगे, आपकी और उनकी लोकेशन मैच हो गई, आप पहले तो भले कह लेते कि सिर्फ सोशल मीडिया पर चैट है, लेकिन उस तरीके से आप डिनाई नहीं कर पाओगे, क्योंकि आपकी और उनकी लोकेशन जब मैच हो जाएगी, जब सिमिलर लोकेशन हो गई, सेम कंडीशन सेम प्लेस पे लोकेशन आ गई, तो आप मर जाओ कहते कहते कि you didn't do anything, सिर्फ मिलने गए थे। कोर्ट और पुलिस कुछ नहीं मानने वाली, गिरफ्तारी होगी, जेल जाओगे और फंस जाओगे। क्योंकि 376 का मैटर ऐसा होता है कि लड़की की गवाही बहुत इंपॉर्टेंट होती है बचने के लिए और फंसने के लिए, दोनों के लिए। उम्मीद है जानकारी पसंद आई, समझ में आई है। बाकी फर्दर डिटेल्स के लिए आप अपने वकील साहब से संपर्क करें, वही आपको बेहतर जानकारी दे पाएंगे। बाकी कोई और जानकारी मुझसे पूछनी हो तो आप डिस्क्रिप्शन में डिटेल है, वहाँ कॉन्टैक्ट कर सकते हो। थैंक यू सो मच, जय हिंद।